गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सब हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक ज्ञानोदय भाग दो के पाठ अठारह जागो प्यारे पढ़ेंगे। प्रस्तुत पाठ एक बहुत ही सुंदर कविता है। प्रस्तुत कविता में माँ अपने बेटे को सुबह की सुंदरता का वर्णन करते हुए उठने को कह रही है। वह माँ अपने बेटे से जो सुबह के दृश्य की सुंदरता का वर्णन कर रही है, उसे ही हम कविता में विस्तार से पढ़ेंगे। उठो लाल अब आँखें खोलो, जाकर जल्दी मुँह हाथ धो लो। प्रस्तुत पंक्तियों में माँ कह रही है कि उठो लाल, यानी प्यारे बेटे उठो, अपनी आँखें खोलो और मुँह हाथ धो लो, क्योंकि सुबह हो चुकी है। सभी प्राणियों, जीवों के उठने का समय हो चुका है, इसलिए अब तुम भी उठ जाओ और उठकर अपने मुंह हाथ धो लो। रात गई कमल दल फूले, उनके ऊपर भौरे झूले। माँ आगे की पंक्तियों में बेटे को सुबह के समय के बारे में बताते हुए कह रही है कि प्यारे लाल, रात बीत गई, अर्थात रात के समाप्त होने पर सुबह हो चुकी है। सुबह के समय कमल दल झूले, कमल के फूल झूले झूले यानी खिल चुके हैं, अर्थात सुबह के समय का स्वागत करने के लिए कमल के फूल भी खिल चुके हैं और अपने आलस्य को भगाते हुए भंवरे भी उन कमल के फूल का रसपान करने के लिए आ चुके हैं।
प्यारे बच्चों, जैसे आप सभी भी सुबह उठने के बाद मुंह हाथ धोकर स्नान करके नाश्ता करते हैं, वैसे ही भंवरे भी रात गुजरने के बाद कमल के फूल के रस रूपी नाश्ते को करने आ गए हैं। चिड़िया चहक उठी पेड़ों पर, बहने लगी हवा अति सुंदर। पेड़ों पर बैठी चिड़िया भी चहक चहक कर प्रातःकाल होने का संदेश दे रही है। साथ सुबह सुबह बहने वाली ताजी हवा भी सुंदर लग रही है, यानी मन को भा रही है। नभ में प्यारी लाली छाई, धरती ने न्यारी छवि पाई। नभ यानी आसमान में, आकाश में चारों ओर सूर्य उदय होने से पहले लाली यानी लालिमा छा गई, अर्थात आसमान लाल रंग से युक्त है और यह दृश्य बड़ा ही सुंदर दिखाई दे रहा है। मानो आसमान का सूर्य उदय होने पर श्रृंगार किया गया हो। धरती ने न्यारी छवि पाई। सूर्य उदय होने पर आसमान ही सुंदर दिखाई नहीं दे रहा है, बल्कि धरती भी सूर्य के उदय होने पर उसका स्वागत कर रही है। चारों ओर प्रातःकाल के आनंद में सभी प्राणी सुबह होने पर बड़ी प्रसन्नता महसूस कर रहे हैं। इस प्रकार धरती की छवि अर्थात उसका वातावरण बड़ा आनंदित है। सुबह हुई सूरज उग आया, जल में उभरी सूरज की छाया। सुबह के साथ ही सूरज उदय हो चुका और उस उदय होते हुए हुए सूरज की छाया नदियों, तालाबों के पानी में दिखाई दे रही है। इसलिए माँ अपने सोते हुए बेटे को जगाते हुए कह रही है कि बेटे, ऐसे सुंदर समय को मत खो अर्थात ऐसे सुंदर समय में होने वाले प्रकृति के सुंदर चित्रों का आनंद लो। बेटा, अब मत सो, उठकर सूर्य उदय का सुंदर दृश्य देखो। प्यारे बच्चों, हमें भी सुबह सूर्य उदय से पहले उठना चाहिए, क्योंकि सुबह की वायु हमारे स्वास्थ्य के लिए बड़ी ही लाभदायक होती है। और हमारे बुजुर्गों ने भी कहा है, जो सूर्य उदय से पहले उठते हैं उनके शरीर में आलस्य नहीं रहता है। शब्दार्थ, लाल लाल यानी कि बेटा, लाल का अर्थ होता है बेटा। फूले फूले यानी खिलना। नभ नभ यानी आकाश। सूरज सूरज यानी कि सूर्य। कमल दल कमल दल यानी कि कमल के फूल। अति अति यानी बहुत। न्यारी न्यारी यानी सुंदर। उग उग यानी निकलना। धन्यवाद।